ए किसी काम को कंप्लीट करता है दस दिनों में, बी उसी काम को कंप्लीट करता है पंद्रह दिनों में, लेकिन बी काम छोड़कर चला जाता है। कितने दिनों बाद चला जाता है ये भी नहीं बताया गया है, लेकिन काम पूरा हो जाता है। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपने बेसिक मेथड तो बहुत सीखा होगा, लेकिन आज आप सीखने वाले हैं FAST TRACK METHOD। जी हाँ, FAST TRACK METHOD का मतलब है मात्र ऑप्शन देखकर आप क्वेश्चन को चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। चुटकी बचती नहीं है मेरे से, लेकिन चुटकियों में सॉल्व करना सिखा सकता हूं मैं। जी हाँ दोस्तों, तो ऐसे क्वेश्चन पहले तो बेसिक सीखने के लिए, अगर बेसिक सीखना तो बहुत ज़रूरी है, उसको सीखने के लिए आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करिए और जाकर बेसिक भी सीख सकते हैं। लेकिन आज यहाँ पर आप सीखेंगे time and work, कार्य और समय का लीविंग, लीविंग एंड ज्वाइनिंग। काम को जो कुछ, कुछ लोग काम को छोड़ के चले जाते हैं, कुछ काम को कुछ दिनों बाद ज्वाइन कर लेते हैं, बी किसी काम को कुछ दिनों बाद ज्वाइन कर लेता है। इस टाइप के क्वेश्चन आप इतने आसान तरीके से सीखेंगे, उम्मीद करता हूं पहले कभी नहीं सीखा होगा आपने। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस सेशन को, शानदार सेशन को। बने रहिएगा वीडियो में, आगे आपको शानदार से शानदार क्वेश्चन दिखाऊंगा और सॉल्व करने का तरीका बताऊंगा। चलिए क्वेश्चन, चलिए सेशन को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajan Verma और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ABC classes maths from the beginning, जहां पर आप मैथ को सीखते हैं बिल्कुल बेसिक तरीके से। जी हां दोस्तों, railway group D का सिलेक्शन बैच चल रहा है, जहां पर मैं एक एक चैप्टर को कंप्लीट बेसिक तरीके से करा रहा हूं। बेसिक तरीका ही मेरा ऐसा होता है कि वो शॉर्टकट मेथड बन जाता है। आपको यकीन ना हो तो आप मेरे वीडियो पर, मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाइए और कोई भी वीडियो उठा के देख सकते हैं। आपको समझ में नहीं आया अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, लेकिन इस, इस वीडियो के लिए अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है। लास्ट तक देखिएगा, नहीं समझ में आता है, नहीं मजा आता है तो वापस अनसब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, अदरवाइज बाद में भूल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं लीविंग एंड ज्वाइनिंग के कंसेप्ट को। पहले हम समझते हैं इसका कंसेप्ट है क्या। ठीक है बच्चों, तो शुरू करते हैं अपने इस सेशन को। तो बच्चों, लीविंग एंड ज्वाइनिंग में मेन चीज क्या होता है, ए किसी काम को दस दिनों में पूरा करता है, बी उसी काम को पंद्रह दिनों में पूरा करता है। दोनों काम को एक साथ शुरू करते हैं, ठीक है, लेकिन बी पांच दिनों बाद काम, बी काम खत्म होने के पांच दिनों पहले ही, पांच दिन पहले ही काम को छोड़कर चला जाता है। तो बताइए काम कितने दिनों में पूरा होगा। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए जो मैं तरीका समझाने जा रहा हूं, ध्यान से समझ लो और एक एक क्वेश्चन देख लेना, और एक एक क्वेश्चन देख लेना। तो बच्चों हमें ध्यान देना होता है कि काम कितने दिनों में पूरा होगा। काम जो भी है वो पूरा तो हो गया है, काम पूरा तो हो गया है, लेकिन हमें बताना क्या होता है कितने दिनों में पूरा होगा, या हमें बताना होता है बी कितने दिनों पहले काम छोड़कर चला गया, या ए कब काम छोड़कर चला गया। लेकिन क्वेश्चन में ये इंफॉर्मेशन दी होती है कि काम पूरा हो चुका है लेकिन कितने दिनों में हुआ है यही नहीं पता होता है। तो हम क्या आपको समझा रहे हैं, हम ये कह रहे हैं अगर काम पूरा हो गया है ना तो काम पूरा होने का मतलब है वह एक के बराबर है। एक काम था, एक काम को ए कर रहा था, उसी काम को बी कर रहा था। काम पूरा हो गया है मतलब काम पूरा हो गया मतलब इक्वल टू वन। सबसे पहला स्टेप is equal to one, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई। अभी तो जब क्वेश्चन कराऊंगा तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है, ध्यान से देखते रहो। तो काम पूरा हो गया तो इक्वल टू वन। अब मैं आपको एक बात, अब आप आगे मैं आपको ये समझाता हूं। मान लीजिए ए जो है वो दस, दस बटा नौ लिखा हुआ है। दस बटा नौ का मतलब क्या हुआ? दस बटा नौ का मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ ए किसी काम को दस दिन में करने की कैपेबल क्षमता रखता है। ए किसी काम को दस दिन में कर सकता है, लेकिन करता कितने दिन है? नौ ही दिन काम करता है। कितने दिन काम करता है? नौ ही दिन काम करता है। अगर लिखा हुआ है ग्यारह बटे बीस, इसका मतलब है एक किसी काम को बीस दिन में पूरा करने की क्षमता रखता है, क्षमता रखता है, लेकिन करता कितने दिन है? करता है केवल ग्यारह ही दिन करता है। कितने दिन करता है? केवल ग्यारह ही दिन करता है, ठीक है। ऐसे ही कुछ भी लिखा हो, सात बटे सत्रह लिखा है, इसका मतलब है एक किसी काम को सत्रह दिन में पूरा करने की क्षमता रखता है, लेकिन काम कितने दिन करता है? केवल सात दिन करता है। तो ये एक छोटा सा लॉजिक समझ में आ गया? हाँ आ गया, क्योंकि है ही नहीं कुछ, समझ में आ गया आपको, ठीक है ना। तो पहला मैंने समझाया काम पूरा हो चुका है तो हम लेंगे इक्वल टू वन, और इसका मतलब क्या है ये हमने आपको बता दिया। अब वो मेथड भूल जाइए, अभी वो मेथड भूल जाइए कि एक, एक किसी काम को दस दिन में करता है तो एक बटा दस, ठीक है, फिर एक बटा पंद्रह, फिर एलसीएम निकाला, वो सब ताम झाम इस वाली क्लास में नहीं बताने वाला हूं, ठीक है। तो बच्चों और अच्छे से समझने के लिए, और अच्छे से समझने के लिए मैं ले चलता हूं आपको आपके पहले क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों ये देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है जो कि आप ऐसे चुटकियों में करने वाले हैं, ठीक है। एक किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकता है या पूरा करता है, जबकि बी उसी काम को पंद्रह दिनों में करता है। दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, लेकिन काम पूरा होने से पांच दिन पहले बी काम छोड़ देता है। तो बताइए काम कितने दिनों में पूरा होगा? आपके पास ऑप्शन है सात, छः, नौ, आठ। ऐसे question SSC, railway, bank, UP triple SC, लेखपाल, यूपी पुलिस दरोगा, हर जगह पूछा जाएगा, ठीक है। कैसे करना है तो सबसे पहले हम आपको क्या चीज बता रहे हैं वो ध्यान देना। सबसे पहले तो क्वेश्चन को अच्छे से आपने पढ़ लिया, ठीक है। काम की, ये क्वेश्चन किस पे, किस, किस पे बेस्ड है? बेस्ड है काम छोड़ता है मतलब लीविंग पर बेस्ड है, काम छोड़ने पर बेस्ड है, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़कर हम क्वेश्चन से इंफॉर्मेशन क्या कलेक्ट करते हैं। ए दस दिन में काम करता है, बी पंद्रह दिन में काम करता है। हमारा सबसे मेन चीज क्या है, कि काम कितने दिनों में पूरा हो जाता है, काम कितने दिनों में पूरा होगा, ठीक है, काम कितने दिनों में पूरा होगा हमें ये पूछा गया है। इसका मतलब यह है काम पूरा तो हो गया है, काम पूरा हो गया है मतलब is equal to one, काम पूरा हो गया है, काम पूरा हो गया है। मैंने कहा वो घर तो बन गया है लेकिन कितने दिनों में बना है, तो आपको यही तो बताना है कितने दिनों में बना है, ठीक है। तो काम पूरा हो गया है, हमारा पहला स्टेप होता है is equal to one लेना, क्योंकि काम पूरा हो चुका है। अब दूसरा स्टेप क्या है मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, दूसरा स्टेप ये है, दूसरा स्टेप ये है starting and and ending, starting और एंडिंग, ठीक है। हमें ये बताना है कि काम कौन-कौन शुरू कर रहा है। तो काम कौन-कौन शुरू कर रहा है, दोनों एक साथ काम को शुरू करते हैं, मतलब ए और बी दोनों एक साथ काम को शुरू करते हैं। तो मेरे बच्चों समझ में आ गया स्टार्टिंग। स्टार्टिंग मैंने क्या बताया, कौन-कौन काम को शुरू कर रहा है, तो ए और बी एक साथ काम को शुरू करते हैं। लेकिन काम पूरा होने से पांच दिन पहले बी ने काम छोड़ दिया, बी ने काम छोड़ दिया, तो मेरे बच्चों काम खत्म कौन करेगा, काम खत्म भी ए ही करेगा, काम ए ही खत्म करेगा। यहां तक समझ में आ गया? बिल्कुल हाँ समझ में आ गया। आ जाओ अब खेला शुरू करते हैं, खेला शुरू करते हैं। ये रहा ए, ये रहा बी, हाँ ठीक है। अब मैं क्या कहता हूं, मान लो, मान लो ए क्या है, पचास दिन में काम को खत्म करता है। समझा रहा हूं बच्चों, समझ लो प्यार से, करना तो आपको मुश्किल से कुछ सेकंडों में ही है, ठीक है। मान लो ए किसी काम, मान लो ए इसी काम को पचास दिन में पूरा करता है, पचास दिन में पूरा करता है, तो बी उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बी जो होता है पांच दिन पहले काम छोड़ देता है, पांच दिन पहले काम छोड़ देता है। मतलब ए क्या करता है, ए शुरू से अंतिम तक काम कर रहा है, और ए ने कितना दिन लिया, पचास दिन लिया, मतलब पूरा काम जो खत्म हुआ कितने दिनों में खत्म हुआ, पचास दिन में। तो बी ने कितने दिन काम किया होगा, बी ने पैंतालीस दिन काम किया होगा। Let assume another example, A अगर बीस दिन में उसी काम को खत्म करता है, ए अगर बीस दिन में काम खत्म करता है, मतलब वो शुरू से अंतिम तक काम खत्म करता है, तो बी कितने दिन में कर रहा होगा, मेरे लल-, मेरे लल्लुओं, बी कर रहा होगा पंद्रह दिन में, बी कर रहा होगा पंद्रह दिन में। ये बात समझ में आ गई? मतलब कुछ भी अज्यूम कर सकते हो, सौ कर लो, दो सौ कर लो, जो मन में आए वो कर लो, ठीक है। तो ये एक बात समझ में आ गई, ठीक है। अब मैं जो बेटा बत-, बताने जा रहा हूं ना, उसको ध्यान से देख लो। अब क्वेश्चन सॉल्व कराने जा रहा हूं, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व कराने जा रहा हूं। तो देखो ए, ए जो है किसी काम को दस दिन में करता है, लो बेटा मैंने दस लिख दिया, ठीक है। बी कितने दिन में करता है, बी पंद्रह दिन में करता है, लो बेटा मैंने पंद्रह लिख दिया। अब कुछ ही नहीं करना है, L H S is equal to R H S, left hand side is equal to right hand side, बस यही प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम ऑप्शन से सेवन रखो, सेवन रख कर देखते हैं। तो देखो बच्चों, काम ए जो है, अंतिम ए से शुरू से लेके अंतिम तक कौन काम कर रहा था? ए काम कर रहा था, ए काम कर रहा था। मतलब काम ये जो खत्म हुआ है ना, क्या पूछा गया है कितने दिनों में पूरा काम खत्म हुआ है, तो ये ऑप्शन का मतलब क्या है? ऑप्शन का मतलब ये है कि या तो सात दिन में खत्म हुआ होगा, या तो छह दिन में, नौ दिन में, आठ दिन में, इन इतनी इनमें से कोई एक दिन होगा जिसमें काम पूरा खत्म हो गया। और ए जो है शुरू से लेकर अंतिम तक काम कर रहा था, तो जो भी ऑप्शन को मैं उठाऊंगा उसको हमें यहाँ एक ही जगह रखना होगा। तो पहला ऑप्शन सात है, पहला ऑप्शन सात है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे सात रखता हूँ, मतलब सात दिन में काम खत्म होता है मेरे बच्चों, तो बी ने कितने दिन काम किया, काम कितने दिन काम किया होगा? तो बी ने पांच दिन पहले काम छोड़ दिया, मतलब सात दिन में खत्म होता है, पांच दिन पहले छोड़ दिया, तो बेटा कितने दिन किया होगा? दो दिन ही तो किया होगा। सात में से पांच दिन हटा दो, पांच दिन तो उसने किया नहीं, तो बी ने काम कितने दिन किया? दो दिन किया। बच्चों समझ में आ रहा है? हाँ समझ में आ रहा है। अभी क्या करोगे, हमें एलसीएम लेना है, काटा पीटी करना और इक्वल टू वन लाना है। तो हमें वैसे ही दिख रहा है, हमें वैसे ही दिख गया कि सात और दो ये किसी भी तरीके से एलसीएम लेने के बाद वन नहीं आएगा, ठीक है। ये प्रैक्टिस करने से आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। जो बिगिनर हैं वो एक बार सॉल्व करके देख लें, वन नहीं आएगा, ठीक है। प्रैक्टिस करने से क्या वो ऐसे ही दिख रहा है। अब हम लेते हैं अनदर ऑप्शन, ये दस था, ये पंद्रह था, ठीक है, इक्वल टू वन। अब हम लेते हैं काम कितने दिन में खत्म हो गया, छह दिन में। अगर काम छह दिन में, ये समझ में आ रहा हो मैंने क्यों लिखा था, ये इसलिए लिखा है कि जो शुरू कर रहा है और जो अंत कर रहा है, तो काम कितने दिनों में पूरा होगा, तो छह इधर लिखना है कि इधर लिखना है, ये बात समझाने के लिए। तो काम छह दिन में खत्म हो रहा है, मतलब ए ने छह दिन काम किया होगा, तो बी ने कितने दिन किया होगा, बी ने पांच दिन पहले ही काम छोड़ दिया, छह दिन काम ख-, चल, पूरा काम छह दिन में हुआ, बी ने पांच दिन पहले ही काम छोड़ दिया, मतलब किया कितने दिन, एक ही दिन तो किया, एक ही दिन तो किया यार, दो तिहाई छह, दो पाँचे दस, क्या इसको भी काट के हम वन ला पाएंगे? नहीं ला पाओगे मेरे बच्चों, नहीं ला पाओगे। आगे देखते हैं नौ, ठीक है, ये रहा दस आपका, ये रहा पंद्रह, ठीक है, और ये रहा आपका वन, ठीक है। हम यहाँ पे नौ रखते हैं, यहाँ पे क्या रखेंगे, यहाँ पे भी नौ मत रख देना, नौ मत रख देना, नौ में से पाँच घटाओ चार रखोगे, पाँच दिन पहले काम छोड़ता है, ठीक है। तो अब इसको हम सॉल्व करके देख लें, ठीक है। तो ये क्या हो गया, कटेगा क्या? नहीं कटेगा तो नहीं यार, ठीक है, नहीं कटेगा, और हमें लग भी नहीं रहा है कि वन के बराबर होगा, ठीक है, वन के बराबर भी नहीं आएगा, ठीक है। अगला देख लो बेटा, अगला क्या है, आठ है, यहाँ आठ रखा और यहाँ पे क्या रखोगे, आठ में से पाँच घटा दो, तीन रखोगे, इक्वल टू वन, दो चौको आठ, दो पाँच दस, और तीन एक कम तीन, तीन पचे पंद्रह। अब देखो ये दिख गया, ये क्या आ गया, चार बटे पाँच प्लस एक बटा पाँच बराबर वन। एलसीएम लोगे पाँच आएगा और ऊपर भी पाँच आ गया, पाँच से पाँच कट गया, वन इक्वल टू वन। तो मेरे बच्चों आपका ऑप्शन कौन सा सही हो गया, आठ सही हो गया, आपका ऑप्शन आठ सही हो गया। मैं प्रैक्टिस करके नहीं आया हूं पढ़ाने, ठीक है, इस नहीं तो मैं ए, ये जो ऑप्शन डी है ना आपका, मैं डी को क्या करता, यहीं पे रख देता, बी की जगह मैं डी को रख देता। आपको चारों ऑप्शन चेक करके मैं नहीं दिखाता, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा अरे यार चारों ऑप्शन चेक करना पड़ गया है ना, वो तो किस्मत के ऊपर है, हो सकता है पहला ऑप्शन सही होता है या हो सकता है दूसरा ऑप्शन सही होता, लेकिन यार ऑप्शन रख के देखने में हमें तुरंत एक सेकंड भी नहीं लग रहा है, पता चल जा रहा है कि एक होगा कि नहीं होगा। रखा एक नहीं आएगा, रखा एक नहीं आएगा, एक नहीं आएगा, तुरंत पता चल गया। आठ रखा, अगर बेटा तीन में नहीं आया चौथा रख लो या ना रखो तुम्हारी मर्जी, ऑप्शन तो वही सही होगा। आठ रखने पे दिख गया कि ऑप्शन आठ से एक आ गया, ठीक है। लो यार कुछ लोग तो वीडियो छोड़ के जाने लगे, अरे मेरे भाई ये पहला क्वेश्चन है, अभी आगे चार शानदार क्वेश्चन बचे हुए हैं, सब एक ही टाइप के नहीं है, अलग-अलग टाइप के हैं, रुक जाओ थोड़ा धैर्य रखो यार, हाँ थोड़ा धैर्य रखो, आगे भी अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन है, ठीक है। एक क्वेश्चन, अब सारे चार क्वेश्चन इसी तरह थोड़े नहीं कराने वाला हूँ, तुम्हारा टाइम वेस्ट थोड़े नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये हो गया, आपको समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलें, अगला क्वेश्चन भी देखते हैं कैसे किया जाएगा। तो देखो बच्चों अब आपके सामने अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू। अब जो, जो इस वीडियो को छोड़ के जाने वाले थे, अब देख लो क्वेश्चन अलग टाइप का है, मैं आपका टाइम वेस्ट करने वाला नहीं हूं, मजा आएगा एक एक क्वेश्चन में। ए और बी किसी काम को क्रमशः साठ व पचहत्तर दिनों में पूरा करते हैं, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, कुछ दिनों बाद, कुछ दिनों बाद, पहले क्या बोला था पांच दिनों बाद, अब बोल दिया कुछ दिनों बाद ए काम छोड़ देता है। अब बताना है, अब हमें पता ही नहीं कितने दिन बाद काम छोड़ता है, है ना, तो कैसे करेंगे, चुटकी बजा के करेंगे, हमसे नहीं बचता, अलग बात है। अब पांच, अब बी अकेले बाकी काम को तीस दिनों में पूरा करता है, तो बताइए ए ने कितने दिनों बाद काम छोड़ा। ये हो गया आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन से कुछ इंफॉर्मेशन मिली? हाँ मिली ना, मिली ये कि काम पूरा हो चुका है, काम पूरा हो चुका है। हमको तो बताना ये है कि ए ने कितने दिनों बाद काम छोड़ा है। और ये जो ऑप्शन है ना, ये जो ऑप्शन है वो केवल ए के लिए है कि ए ने या तो 25 दिन, 21 दिन, 20 दिन, 24 दिन, इनमें से किसी एक, मतलब इतने दिनों में, इतने दिनों बाद काम छोड़ा होगा। तो चलते हैं अपने मेथड के ऊपर। काम अगर हो गया है कंप्लीट तो is equal to one, is equal to one, ठीक है। अब हम बताते हैं, आपको लेना है स्टार्टिंग कि काम किसने शुरू किया और एंडिंग, ठीक है, स्टार्टिंग और एंडिंग, ठीक है ना, ये सब समझाने का है, खेल है समझाने का। स्टार्टिंग, ए और बी किसी काम को दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं। ए और बी काम तो दोनों ने एक साथ शुरू किया, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, ठीक है। कुछ दिनों बाद ए ने काम छोड़ दिया, अब बी अकेले काम करता है, तो खत्म किसने किया मेरे बच्चों, काम खत्म किसने किया, बी ने किया। बहुत सही मेरे बच्चों, यहां तक आपको समझ में आ गया। अब हम मान लेते हैं, लेट अज्यूम मेरे बच्चों, ए ने क्या किया और बी ने क्या किया। ए ने काम खत्म किया पचास दिन, ए जो है, ए कितने दिनों बाद काम छोड़ देता है, ए ने पचास दिन बाद काम छोड़ दिया। ये जो पूछ रहा है ना ए कितने दिनों बाद काम छोड़ देता है, मैं आपसे कह रहा हूं भाई और बहनों, मैं आपसे कह रहा हूं कि ए ने 50 दिनों बाद काम छोड़ दिया। तो भाई और बहनों, आपको बताना है बी ने कितने दिन लगाए होंगे। मेरा कहना यह है, अगर ए ने 50 दिन बाद काम छोड़ा, हर चलो हटाओ, अभी पढ़ाते समय मिमिक्री नहीं हो पाती है, ठीक है ना। ए ने 50 दिन बाद काम छोड़ दिया तो मेरे बच्चों बी ने 80 दिन काम किया होगा कि नहीं किया होगा? अरे हाँ किया होगा। क्यों किया होगा? ए ने जितने दिन भी जितने दिन बाद काम छोड़ दिया, बी अकेले बाकी काम पूरा करता है। बी अकेले बाकी जो काम है पूरा करता है। कितने दिनों में पूरा करता है यार? 30 दिन में पूरा करता है, बाकी काम 30 दिन में पूरा करता है। ए और बी ने साथ में काम किया होगा, मतलब 50 दिन में ए और बी 50 दिन बाद काम ने, ए ने काम छोड़ दिया, लेकिन 50 दिन तक तो बी ने भी किया होगा। अब जब ए ने काम छोड़ दिया तो बी ने जो 30 दिन अकेले काम किया है, तो बी ने जो काम किया है कुल दिन वो 80 दिन किया है और ए ने 50 दिन किया है। लेट टेक अनदर एग्जाम्पल, ठीक है। ए जो है मान लेते हैं 20 दिन बाद काम छोड़ता है, ए जो है 20 दिन बाद काम छोड़ता है, तो बी जो है, बी ने कितने दिन काम किया होगा? 20 दिन तो साथ में किया, ए छोड़ के चला गया, तो बाकी काम 30 दिन और लगाया ना बी ने, तो बी ने टोटल 50 दिन काम किया होगा। समझ में आ गया? हाँ यार समझ में आ गया। अब हम आते हैं अपने कॉन्सेप्ट के ऊपर, is equal to one, ठीक है, बटे बटे, ठीक है। ये क्या था पहला? पहला 60 है और दूसरा क्या है? 75 है, ठीक है ना, यही तो है। जी हाँ बच्चों यही है। अब हम क्या करते हैं, आ, उठा लेते हैं 25 को, ठीक है ना, पहला ऑप्शन उठा लेते हैं। ए पच्चीस, पच्चीस को यहां रखेंगे, ठीक है। क्यों रखेंगे यार बता दो, यहां क्यों रख दिया, यहां क्यों नहीं रख दिया, समझने वाली बात है ना, तो समझा देता हूं। क्योंकि ये जो ऑप्शन है ना मेरे भाई, वो ए ने कितने दिनों बाद काम छोड़ा, वो ऑप्शन ए के लिए है, तो वो जो ऑप्शन ए के लिए है तो हम ए के ऊपर ही तो रखेंगे, ठीक है, ए के ऊपर रख दिया, ठीक है ना। ए ने 25 दिन बाद काम छोड़ दिया, तो भाई बी ने कितने दिन काम किया होगा, बी ने कितने दिन काम किया होगा, गलत मत बताओ यार, ठीक है, 55 दिन काम किया होगा, 30 दिन और भी तो करता है, ठीक है, 55 दिन काम किया होगा। अब क्या करते हैं, देख लो काट पीट के आ रहा हो वन तो ठीक है, नहीं तो दूसरा एग्जाम्पल उठाओ, तुरंत रखो, भन्न से आंसर पा जाओ, ठीक है। ये पाँच से कट गया पचास पच्चीस और बारह पच्चीस साठ, ठीक है, और ये क्या कट गया पाँच एकम पाँच और पच्चीस, पाँच एकम पाँच, ठीक है, और ये भी कट गया पाँच, पाँच एकम पाँच और पचास पच्चीस, ठीक है ना, ये हो गया। यार हमको तो नहीं दिख रहा है, बारह और पंद्रह का एलसीएम लोगे और काटोगे पीटोगे वन तो नहीं आएगा, ठीक है ना। तो वैसे भी हमें दिख रहा था, हमें पहले ही दिख रहा था, आप लोग को समझाने के लिए थोड़ा सा बता दिया यार, ठीक है। अब फिर से साठ ले लो और ये पचहत्तर ले लो, पचहत्तर ही है ना, बराबर एक, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है, बीस है। तो ए ने अगर 20 दिन में, 20 दिन बाद काम छोड़ा है तो बी ने 50 दिन काम किया होगा। यार 30 दिन जोड़ोगे कि नहीं जोड़ोगे? बस ये कंसेप्ट याद रखना, मैं जो बोल रहा हूँ ना इतनी तेज तेज आपके दिमाग में घुस जाए इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। अब इसको फिर से काट लो, ठीक है, बीस बीस एक कम बीस, बीस तिहाई साठ, पचास, पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, एक बटा तीन प्लस दो बटा तीन, ठीक है। एलसीएम लोगे तीन आएगा, ऊपर भी तीन आएगा, काटोगे वन आएगा। L H S is equal to R H S, hence prove, है ना। हाई स्कूल में बड़ा हम लोग L H S equal to R H S खेलते थे, ठीक है। Left hand side is equal to R right hand side prove हो गया, हर चार नंबर मिल गए, है ना, बड़े ही खुश होते थे, यहाँ एक ही नंबर पाओगे, ठीक है। तो बच्चों आ गया, आ गया कि नहीं आ गया, कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? अगर आ गया यार तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। और ग्रुप डी वालों आपका रेगुलर बैच तो चल ही रहा है, वीडियो 11 बजे अपलोड हो जाता है, ठीक है, 11 बजे अपलोड हो जाता है। हाँ, और जो पहली बार आए हो प्लीज जरा एक बार प्लेलिस्ट में जाके मेरे कंटेंट को देख लो यार, एक बार देख लो क्या जा रहा है, पसंद आ गया तो फिर आगे भी पढ़ते रहना, नहीं पसंद आया तो बस छोड़ देना। हाँ, आपके ऊपर है, आप लोग अपनी मन मर्जी के हो यार, ठीक है, जहां मन करे वहां पढ़ो, लेकिन एक बार हमारे कंटेंट को भी देख लो, बड़ी मेहनत करता हूं, है ना, तो एक बार देख जरूर लो। हो गया, चलें अगले क्वेश्चन पर। अभी भी छोड़ के मत जाना, अगला क्वेश्चन भी बहुत शानदार क्वेश्चन है, चलो देखते हैं। तो ये रहा बच्चों आपके सामने आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री। ए और बी किसी काम को क्रमशः 40 और 50 दिनों में पूरा करते हैं। काम शुरू करते, काम दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, कुछ दिनों बाद ए काम छोड़ देता है, अब बी अकेले बाकी काम को 20 दिनों में पूरा करता है। कितने दिनों बाद ए ने काम छोड़ा? हम्म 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 हंस क्यों रहे हो भाई, मास्टर जी ने धोखा नहीं दिया है। ये क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन की तरह नहीं है यार, ऑप्शन तो देख लो, ये आपका ऑप्शन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है बेटा। और पहले क्या था, पहले आपका प्रॉपर फ्रैक्शन में ऑप्शन था, मतलब 12, 15, 18, 20 ऐसे ऑप्शन था, लेकिन अब आपका तेरह सही एक बटा तीन इम्प्रॉपर, ये प्रॉपर फ्रैक्शन में आंसर नहीं है। अगर ऑप्शन आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है तब कैसे करोगे, तब कैसे करोगे? तो क्वेश्चन सेम है, ऑप्शन अलग है, करने का तरीका भी थोड़ा सा बदल जाएगा, थोड़ा सा बदल जाएगा। तो हम देखते हैं क्वेश्चन पढ़ने के बाद जो हमें इंफॉर्मेशन मिली उस पर ध्यान देते हैं। तो काम तो पूरा हो गया है मेरे बच्चों, क्योंकि अब पूछ रहा है कितने दिनों बाद ए ने काम छोड़ा। काम पूरा हो गया लेकिन आपसे पूछा जा रहा है कितने दिनों बाद ए ने काम छोड़ा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं फिर अपना वही पुराना खेल, स्टार्टिंग कौन करता है और एंडिंग कौन करता है, स्टार्टिंग कौन कर रहा है और एंडिंग कौन कर रहा है। तो ए, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, मतलब ए और बी ने काम शुरू किया, लेकिन ए काम छोड़ देता है, बी अकेले करता है, मतलब बी अंतिम तक काम पूरा, अंतिम तक काम करता है, बी अकेले आखिरी तक काम करता है, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। अब देखो बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, है ना, क्या देखना है आपको, आपको देखना यह है कि ए जो है, ए जो है चालीस दिन हो गया, चालीस हो गया और बटे पचास हो गया, ठीक है, है ना। अब देखो मान लो ए जो है और बी जो है, लेट अज्यूम, अंग्रेजी बोलने में थोड़ा थोड़ा अच्छा लगता है यार, है, अब बाकी पूरा अंग्रेजी में बोलना थोड़ा सा कठिन हो जाता है, थोड़ा बहुत तो got the idea, got the idea friend, है ना। चलो तो क्या समझा रहे थे, भटका दिए तुम लोग, क्या बता रहे थे, एक काम छोड़ देता है, हाँ ठीक है ना। बी, बी जो है अकेले बाकी काम को बीस दिनों में पूरा करता है। मान लेते हैं ए ने बीस दिन में काम को खत्म किया, कितने दिन बाद काम छोड़ा, बी ने बीस दिन बाद काम छोड़ दिया, बी ने बीस दिन बाद काम छोड़ दिया, तो बी ने कितने दिन काम किया होगा, कितने दिन किया होगा, अरे बता दो, चालीस दिन किया होगा, क्योंकि बीस दिन बी जो है अकेले बीस दिन तो काम करता है, हाँ अकेले करता है कि नहीं करता है यार, बी अकेले बीस दिन काम पूरा कर, बी अकेले बीस दिन करता है ए के जाने के बाद, है ना। आए मान लो ए जो था वह तीस दिन बाद काम को छोड़ता है, तो बी ने कितने दिन काम किया होगा, पचास दिन किया होगा। समझ में आ गया? चलो आ जाओ, अब ध्यान देना, जब इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में ऑप्शन हो तो क्या करो, चालीस, चालीस है, एक ए ने चालीस दिन में, एक, चालीस दिन में काम पूरा करता है, कितने दिन बाद काम छोड़ा यार, मान लो एक्स दिनों बाद काम छोड़ दिया, एक्स दिनों बाद काम छोड़ दिया, ठीक है ना, पहले वाले से थोड़ा सा हटके है, थोड़ा सा हटके है, बाकी सब वैसा ही है। तो ए बी, ए ने एक्स दिनों बाद काम छोड़ दिया, ये जो था एक्स दिनों बाद काम छोड़ दिया, तो बी ने कितने दिन काम किया होगा यार, बी ने एक्स प्लस ट्वेंटी किया होगा मेरे भाई, क्योंकि बी जो है उसके ए के जाने के बाद बीस दिन और काम करता है, तभी काम जा, हो, तभी काम क्या होता है, पूरा खत्म होता है। तो इतना, इतना समझ में आ गया। ये सब देखो, ये सब तो मैं आपको कहानी समझा रहा हूं, आपके दिमाग में बैठ जाए, कंसेप्ट बैठ जाए। एग्जाम में थोड़ी ना लिखोगे गुरुजी ने समझाया था, पहले मानेंगे ए, फिर उसको साला पचास करेंगे, फिर ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, नहीं, आपको तो सीधा ये वाला करना है। क्वेश्चन पढ़ा नहीं कि आपको सीधा ये वाला करना है, ठीक है, पढ़ा नहीं मतलब पूरा पढ़ लेना, ठीक है। तो अब हम क्या करें यार, सिंपल सी बात है, एलसीएम लो, काटो पीटो, आंसर ले आओ। यहाँ पे तो ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने एक्स मान लिया है। अब आप क्या करोगे, दो सौ आपका एलसीएम आ गया, इसका, इसका इससे कर दो तो कितना हो गया, फाइव एक्स हो गया, प्लस पचास चौक दो सौ, तो four x plus eighty. LCM में किसी को दिक्कत आए ना तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि एलसीएम में डायरेक्ट आपने क्यों किया, दिक्कत हो गया है, ठीक है ना। तो मैं बता दूंगा बेटा, दोबारा से बता दूंगा। Five x plus four x nine x plus eighty है ना, अपॉन टू हंड्रेड। जाना नहीं अभी छोड़ के वीडियो को आगे, एक बहुत सी शानदार चीजें बताने वाला हूं। यहां से क्या हो गया, नाइन एक्स बराबर दो सौ और अस्सी इधर आ गया तो माइनस का अस्सी, तो यहां से क्या हो गया, नाइन एक्स बराबर एक सौ बीस है ना। अब क्या हो गया, x बराबर एक सौ बीस बटे नब्बे, ठीक है, ये ये कट गया, तीन त्रिक का नौ, तीन चौक बारह, एक सौ बीस बटा नौ है, सॉरी बेटा सॉरी नौ है, है ना, एक सौ बीस बटा नौ है, हम नब्बे लिख दिए यार, गलत गलती हो गई, एक सौ बीस बटा नौ है, ठीक है ना। तो तीन त्रिक का नौ, तीन चौक बारह, चालीस बटा तीन, मतलब क्या हो गया, तेरह तिहाई उनतालीस और एक चालीस, तो तेरह तिहाई उनतालीस और ये हो गया आपका आंसर तेरह सही एक बटा तीन, ठीक है। करके देख लेना, आंसर आपका यही आएगा, ठीक है, आंसर आपका यही आएगा। यार मजा आ गया, मजा आ गया गुरुजी ऐसे क्वेश्चन करके, हाँ मजा आ गया। तो यार please like comment and subscribe तो बनता है ना, कर लो यार, क्या जा रहा है, आपका कोई पैसा थोड़ी लग रहा है ना, हमें पैसा मिल रहा है, ठीक है, बस हमें मजा आएगा कि हाँ यार आप लोगों ने पसंद किया मेरे वीडियो को, ठीक है, आपने पसंद किया मेरे वीडियो को, मुझे अच्छा लगेगा, मैं आगे और शानदार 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 कंटेंट ले आऊँगा। और railway group d वालों जुड़े रहना, आपका एग्जाम से पहले सब कुछ कंप्लीट करवा के आपके 25 में से 20 नंबर लाने की गारंटी के साथ पढ़ा रहा हूँ, तो आएंगे आपके नंबर, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लें, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, कहीं मत जाना, देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो देखते हैं बच्चों आपका अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। और इससे पहले एक ज़रूरी सूचना, जी हाँ बच्चों बहुत ही ज़रूरी सूचना है। सूचना ये है कि जो बच्चे अभी आज इस मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। और railway group d का सिलेक्शन बैच चल रहा है तो प्लीज़ ज्वाइन करें और अपने सिलेक्शन को मजबूत करें, क्योंकि मैं आपके बीच में से आया हूं, मैं आप ही की तरह एक स्टूडेंट था और आज अगर आपको पढ़ा रहा हूं तो मुझे पता है कि मुझे कहां कहां पे जोर देना है, बच्चे कहां पे थोड़ा सा मुश्किल मुश्किल को फेस करते हैं समझने में, मैं वैसे ही समझाता हूं यार। एक बार जाओ मेरे प्लेलिस्ट में देखो, प्लीज़ देखो, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन रहा, ए अकेले किसी काम को पंद्रह दिन में करता है जबकि बी उसी काम को दस दिन में करता है, ठीक है ना, बिल्कुल सही बात है यार, क्वेश्चन अलग है, मैंने क्या कहा था, टाइम वेस्ट नहीं कराएंगे आपका। ए काम को शुरू करता है और पांच दिनों बाद बी काम को ज्वाइन करता है, ज्वाइन करता है मतलब बी पांच दिनों बाद उस काम को आकर ए का साथ देता है काम को करने के लिए। अब काम कितने दिनों में खत्म होगा? तो मेरे बच्चों काम खत्म तो हो जाएगा, लेकिन काम तो खत्म हो गया है, पूछा जा रहा है कितने दिनों में खत्म होगा। काम खत्म हो गया है, पूछा जा रहा है कितने दिनों में खत्म होगा। यार ये हमेशा आपको काम तो खत्म हो ही जाएगा, जब काम ही नहीं खत्म होगा तो क्या बताओगे कितने दिन में खत्म हुआ है? कहोगे कि work on progress, work on progress, PWD का लिखा होता है ना वर्क ऑन प्रोग्रेस, तो चल रहा है काम, तो हम कहां से बताएंगे कितने दिन में खत्म होगा? तो काम खत्म हो गया है, इसीलिए तो बता पाएंगे कि कितने दिन में खत्म हुआ है, है ना। तो फालतू के दिमाग में सवाल मत लाना, ठीक है ना। अब आ जाओ, हमें क्या करना है, स्टार्टिंग कौन कर रहा है बच्चों, स्टार्टिंग कौन कर रहा है? ए काम को शुरू करता है, ए काम को शुरू करता है। एंडिंग कौन कर रहा है यार, ई से कहाँ, एंडिंग कौन कर रहा है, एंडिंग कैसे हो रही है, बी काम को ज्वाइन कर लेता है तो ए और बी दोनों काम को खत्म करते हैं, ठीक है, खत्म करते हैं। पांच दिनों बाद बी ने काम को ज्वाइन किया है, डोंट फॉरगेट, ठीक है, डोंट फॉरगेट, पांच दिनों बाद। तो let assume my my students, है ना, ए जो है और बी जो है, मान लेते हैं अब काम कितने दिनों में खत्म होगा, मान लेते हैं ए ने बीस दिन काम किया था, ए ने बीस दिन काम किया, तो बी ने कितने दिन किया होगा, बी पांच दिन बाद आके ज्वाइन करता है ना, तो अगर ए जो है बीस दिन काम करता है, मतलब शुरू से करता है अंतिम तक कर, अंतिम तक करता है, इसका मतलब है बीस दिन में काम खत्म हो गया, बीस दिन में काम खत्म हो गया। लेकिन बी ने कितने दिन काम किया, बी ने पंद्रह दिन ही तो काम किया है ना। मान लेते हैं ए जो है पचास दिन काम करता है, पचास दिन काम करता है, मतलब शुरू से करता है और अंतिम तक करता है, तो पचास दिन काम करता है, मतलब पचास दिन में काम पूरा हो गया। तो बी ने कितने दिन किया होगा यार, बी ने पैंतालीस दिन ही तो किया होगा, ठीक है। लाइट तो नहीं पड़ रही है, मतलब ऐसा तो नहीं है कि जो मैं लिख रहा हूं दिख ना रहा हो, हाँ एक बार चेक कर लेता हूं, नहीं दिख रहा है, सब दिख रहा है, सब ओके है, ठीक है। तो ए और बी, ठीक है ना, बी ने पैंतालीस दिन काम काम किया होगा ना, ये तो बहुत इजी सी बात थी, आपको समझ में आ गई। तो ये रहा ए आपका पंद्रह दिन और प्लस बी आपका दस दिन, ठीक है ना, यही तो है। अब हम क्या करते हैं, कितने दिनों में काम खत्म हो, काम खत्म हुआ, तो पहले मान लेते हैं आठ दिनों में खत्म हुआ, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ए ने अगर आठ दिन काम किया है, ए ने अगर आठ दिन काम किया है तो बी ने कितना किया होगा, पांच दिन बाद आके ज्वाइन करता है ना, आठ दिन में काम खत्म हो गया, बी पांच दिन बाद आके ज्वाइन करता है तो कितने दिन करेगा काम, तीन ही दिन तो करेगा, तीन ही दिन तो करेगा। और ये तीन बटे दस है, कटे पिटेगा है नहीं, तो आंसर वन तो आएगा नहीं, ठीक है, वन तो आएगा नहीं। अगला अगला देखते हैं, ठीक है, ये पंद्रह था, ये दस था, ये बराबर एक है। अगला क्या ऑप्शन है, बी है नौ, तो यहाँ पे नौ रख दिया, यहाँ पे भी नौ रख दिया, ठीक है ना, यहाँ पे भी नौ रख दिया। अब देखते हैं इसको सॉल्व करके, तो तीन त्रिक का नौ, तीन पचे पंद्रह, ठीक है ना, और कुछ हो सकता है क्या, और कुछ तो नहीं हो सकता है। तो आ गया तीन बटे पाँच और, ओ सॉरी मेरे बच्चों यार, देखा करो, ध्यान दिया करो, है ऐसी गलती एग्जाम में हो जाएगी। तो नौ दिन में अगर काम कंप्लीट होता है तो बी कितने दिन कर रहा होगा, बी ने तो बेटा चार ही दिन किया होगा ना, नौ में से पांच दिन बाद ही तो काम, जो पांच दिन बाद काम को ज्वाइन किया ना, तो चार ही दिन किया होगा, दो दूनी चार, दो पाँच दस, ठीक है, तो दो बटे पाँच। अब देखो बेटा एलसीएम आ गया पाँच और इनको जोड़ोगे भी तो आ गया पाँच, पाँच is equal to पाँच आपका आ गया वन, तो हो गया आपका आंसर नाइन सही, ठीक है, मजा आ गया। हम्म अब एक चीज और बताना, एग्जाम में भाई इसी तरह के तो क्वेश्चन आते हैं, ऐसा तो है नहीं मैंने छटनी करके छटनी करके आपको क्वेश्चन करा दिया और यही मतलब कि बस इसी पे ट्रिक काम करेगा। ये कोई ट्रिक नहीं है, एक्चुअली ये ट्रिक है ही नहीं, ये भी एक तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है। मेरे मेरे रेगुलर लेक्चर में आप बेसिक मेथड से, मेरा बेसिक मेथड भी इतना शॉर्ट होता है ना, समझाता हूं तो थोड़ा सा लंबा लगता है, लेकिन जब करोगे तो इतना शॉर्ट होता है, कहोगे गुरुजी मजा आ गया, ठीक है। तो प्लीज लेक्चर को, इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक एंड सब्सक्राइब तो होना ही चाहिए, प्लस कमेंट करके मुझे जरूर बताना, चिल्ला चिल्ला के पढ़ा रहा हूं, देखो पानी भी पीना पड़ रहा है बीच बीच में, है ना। तो जरूर बताना कि कैसा लगा वीडियो, अगर अच्छा लगा तो अपना प्यार मुझे दीजिए और वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई अच्छे से जारी करिए। यूपी उत्तर प्रदेश पुलिस दरोगा 9534 पदों के लिए नया बैच जल्द ही प्रारंभ करूंगा मैथ के लिए, ठीक है। और जो बच्चे आज पहली बार देख रहे हैं उनको मैं एक चीज़ बता दूं, Uttar Pradesh police computer operator grade A में तीन साल नौकरी कर चुका हूं, पुलिस की व्यवस्था को अच्छे से समझता हूं, पुलिस का एग्जाम निकाल चुका हूं, दरोगा का एग्जाम पहले भी निकाला है, ठीक है। यार दौड़ दौड़ एक्चुअली नहीं हो पाया था, ठीक है ना, नहीं हो पाया था, तो इस बार मैं फॉर्म ही नहीं डालूंगा, <laughs> ठीक है। पुलिस की नौकरी छोड़ के आया हूं, इस समय दूसरी नौकरी कर रहा हूं, तो पढ़ाऊंगा जरूर आपको, है ना। तो उसके लिए तैयार रहिए, मेरे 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 चैनल को ज्वाइन करिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, तभी तो पता चलेगा मेरा बैच कब से शुरू हो रहा है। जल्दी नोटिस आपको मिल जाएगी। थैंक यू सो मच बच्चों।